Okay, good evening friends. आज की ये सेकेंड राइड हो रही है। आज की राइड जो है वो nightride है और आज की राइड की खासियत जो है वो है हम लोग तकरीबन 10 से 12 डिग्री टेम्परेचर के क्लाइमेट से या एरिया से हम लोग आज राइड करने वाले हैं। तो हम लोग जा रहे हैं nashik ज़िले के निफाड़ करके एक गांव में, जहां पे आज टेम्परेचर जो है निकलते वक्त मैंने देखा था 13 डिग्री टेम्परेचर वहाँ पे दिखाया गया है। अगर आप बाइक पे है तो आपको पता है कि ठंडी ज़्यादा लग सकती है, तो उस हिसाब से आपने देखा होगा कि मैंने कपड़े किस तरह से पहने हुए हैं। तो उसी ठंडी को मद्देनज़र रखते हुए आज मैंने ये ठंड के कपड़े पहने हैं। तो रात के 10:15 बज चुके हैं, तकरीबन हम लोग 2 बजे या 3 बजे के आसपास घर पे पहुंचने वाले हैं। तो रास्ते में क्या क्या होता है देखने के लिए बने रहिए मेरे यानी Rider Avinash के साथ। तो ये दोस्तों virar क्रॉस कर लिया है और भी 4 घंटे का जर्नी यहाँ पे हमें कंप्लीट करना है। traffic थोड़ी कम हो चुकी है मगर ठंडी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो अभी तो हम लोग पालघर और manor के दरमियान ही है, तो इतनी बुरी कंडीशन है, पता नहीं आगे जाके क्या होने वाला है। हम लोगों का रूट जो है आज हम लोगों ने डिसाइड किया है कि हम लोग manor से jawhar mokhada करके त्र्यंबक करके फिर nashik पहुंचेंगे। तो तकरीबन 170 किलोमीटर्स का अपना ये आज का राइड अभी भी पेंडिंग है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। ठंडी में हाल होती है, ठंडी के मज़े लेते हैं। बने रहिए मेरे यानी Rider Avinash के साथ।
तो दोस्तों फाइनली अपनी राइड जो है वो यहाँ पे शुरू हो चुकी है और हम लोग निकल पड़े हैं nashik के लिए। दोस्तों ठंड कुछ ज़्यादा ही है और उसी के वजह से बाइक ड्राइव करने में या बाइक राइड करने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, मगर जैसे हम लोग किसी ट्रक या टैंकर के बगल से गुजरते हैं तो उनके हीट के वजह से बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। तो दोस्तों अंधेरे में जब आप ड्राइव करते हैं या रात में जब ड्राइव करते हैं तो एक चीज़ आपने भी फेस की होगी एक प्रॉब्लम जो कि नॉर्मली सभी गाड़ियों में हमें फेस करना होता है, वो है सामने से आने वाले गाड़ियों का लाइट, जो कि हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा इरिटेट करता है, पैनिक करता है। तो इसके ऊपर एक सिंपल सॉल्यूशन मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा अभी राइड करते करते, कि जब भी आपके चेहरे के ऊपर सामने वाली गाड़ी का लाइट आता है तो आपको जो है आपका लाइट जो है वो डिप्पर की जगह पे अपर करना है या अपर की जगह डिप्पर करना है। तो सामने जो भी है लाइट में वेरिएशन आती है और आपको सामने का रास्ता जो है वो क्लियर दिखने लगता है। सेकेंड थिंग है, अगर आपको ऐसे कुछ प्रॉब्लम आती है तो आपको सामने नहीं देखना है, आपको नीचे देखना है। तो सामने जो लाइट आपके नज़र के ऊपर आती है वो उसका रिएक्शन या इम्पैक्ट कम हो जाता है और आप नीचे देखने की वजह से आपको सामने वाला रास्ता जो है वो प्रॉपर दिखने लगता है। तो इस तरीके से अगर आप nightride कर रहे हो तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि अगर आपकी आंखों के ऊपर लाइट आ रहा है तो आपका स्पीड कम से कम हो, कम गियर में आपको गाड़ी यहाँ पे चलाना है। कहीं पे भी रिस्क लेके आपको गाड़ी नहीं चलाना है जिससे आपको एक्सीडेंट को फेस करना पड़े। तो दोस्तों मज़ा आ रहा है राइड में, जैसे कि ठंड बढ़ती जा रही है, गाड़ी का पिकअप बढ़ते जा रहा है, traffic कम होती जा रही है और रास्ता एकदम क्लियर मिला है। तो गाड़ी थोड़ी सी हम लोग अपने स्पीड से चला रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत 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 ज़्यादा मज़ा आ रहा है।
सो दोस्तों, तकरीबन 40 किलोमीटर्स की राइड कंप्लीट हो चुकी है और manor में हम लोग आ चुके हैं। और manor फाटा से तकरीबन 130 किलोमीटर्स का जर्नी अभी भी हमारा पेंडिंग है। दीपा को यहाँ पे बहुत ठंड लग रही थी तो स्वेटर के लिए हम लोग यहाँ पे रुक गए थे। और स्वामिनी हमेशा की तरह रेडी हो चुकी है और दीपा यहाँ पे स्वेटर पहन रही है। हाय दीपा, एकदम चार्ली चैपलिन लग रही है मुझे आज। और ठंड तो सच में ज़्यादा है और आप देख सकते हो आगे घाट सेक्शन रहेगा तो ठंडी और ज़्यादा होने की चांसेस है। तो चलो देखते हैं आगे क्या क्या होता है।
दोस्तों manor से हम लोगों ने राइट टर्न ले लिया है, यानी हम लोगों ने वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे अभी छोड़ दिया है। आपको दिखेगा कि ये रास्ता बहुत ही सुनसान रास्ता है, मगर यहाँ पे traffic न होने के वजह से हमें राइड करने में ज़्यादा मज़ा आने वाला है। दोस्तों दिन के समय में अगर आप ये रोड से आते हो तो बहुत ही बढ़िया नेचुरल ब्यूटी आपको यहाँ पे दिखाई देती है। बहुत सारे घने jungle, घाट रास्ते आप यहाँ पे एंजॉय कर सकते हो। ये रास्ता छोटा होने के वजह से यहाँ पे ज़्यादा traffic भी नहीं रहती, ज़्यादा हैवी व्हीकल्स भी यहाँ से पास नहीं होते। और घना जंगलों का रास्ता होने के वजह से ही दोस्तों यहाँ पे कभी-कभी हमें वाइल्ड एनिमल्स भी दिखते हैं। तो यहाँ पे राइड करते वक्त आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपको बहुत ही सेफली ड्राइव यहाँ पे करनी है, सेफली राइड यहाँ पे करनी है। हम लोगों ने ये रास्ता चूज करने के पीछे सबसे इम्पोर्टेंट रीज़न था कि हमें घाट सेक्शन का जो रास्ता था वो एंजॉय करना था, और दूसरी चीज़ें हमें विंटर की हमारी ये पहली राइड थी तो हमें ये राइड भी उतनी ही एंजॉय करनी थी। तो ठंड का मज़ा लेने के लिए, स्पीड का मज़ा लेने के लिए, राइड का मज़ा लेने के लिए हम लोगों को ये रास्ता सेफ लगा और इसीलिए हम लोगों ने आज इस रास्ते से जाने का प्रयोजन किया हुआ है। तो दोस्तों देखते हैं आगे क्या क्या होता है, ठंड कितनी ज़्यादा लगती है और ठंड से हमें क्या प्रॉब्लम होने वाला है।
दोस्तों हम लोग तो बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं ये राइड। रीज़न ये है कि traffic नहीं है और सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ पे अभी हमें सामने से कोई भी लाइट या डिस्टरबेंस नहीं आ रहा है। ओ शिट, और ये आ गया है तो हम थोड़ा स्पीड अब कम कर लेते हैं क्योंकि कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों यही होता है कि आप अगर यहाँ पे राइड पे हो तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है रास्ते के ऊपर। अगर आपको रास्ता नज़दीक से क्लियर नहीं दिख रहा है तो आपको अपर डिपर देना है ताकि आपको आँखों को जो है वो रास्ता प्रॉपर दिखे। और एक बार आपको रास्ता प्रॉपर दिख गया तो फिर आपको राइड करने में जो मज़ा आएगा, बस वो सिर्फ आप एज अ राइडर ही समझ सकते हो। और दोस्तों देख सकते हैं आप, बहुत ही शांत एरिया है, बहुत सारे घर भी यहाँ पे दिख रहे हैं, मगर रात को हम लोगों को तकरीबन 12 साढ़े 12 होने को आए हैं। तो देखिए दोस्तों, आपसे बातें करते वक्त बहुत सारा डिस्टरबेंस आ रहा है, तो थोड़ा सा अभी राइड के ऊपर कंसंट्रेट करता हूँ क्योंकि अभी मेरे ख्याल से बहुत सारी व्हीकल जो है वो सामने से पास हो रही है और जिसकी वजह से मुझे बात करने में थोड़ी सी कठिनाई हो रही है। तो अभी थोड़ा सा कंसंट्रेट करते हैं राइड के ऊपर और रास्ता कंप्लीट करने के पीछे ओ शिट लगते हैं। हाँ ओके, 12:30 बज चुके हैं और तकरीबन हमने 83 किलोमीटर्स की राइड कंप्लीट की है। अब भी 100 किलोमीटर्स की राइड पेंडिंग है। हम लोग jawhar पहुंच चुके हैं। jawhar से तकरीबन 1.5 घंटे का राइड अभी हमारा बाकी है। दीपा मैडम, ठंडी लग रही है?
हम्म।
दीपा मैडम ठंडी लग रही है?
हाँ हाँ।
चलो तो दोस्तों आगे की जर्नी स्टार्ट करते हैं। बहुत ही ज़्यादा अंधेरा है।
बेसिकली मैंने बाइक के नॉर्मल ग्लोव्स पहने हैं, तो ठंड के वजह से उंगलियां जो है वो सिकुड़ने लगी है और एक्सीलेटर जो है वो ऑपरेट करने को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। सेकेंड थिंग, मैंने जो सॉक्स पहने थे वो सिंगल सॉक्स थे और स्पोर्ट्स शूज़ वाले सॉक्स होते हैं जो छोटे वाले, वो पहन लिए थे, तो पैरों में भी बहुत ज़्यादा ठंड यहाँ पे मुझे लग रही है और उसके वजह से एक गियर ऑपरेट करने में दिक्कत आ रही है। मगर एक देसी जुगाड़ जो लास्ट राइड पे मैंने देखा था या आजमाया था, उसमें जो मैंने क्या किया था कि सॉक्स के ऊपर से, यार ये क्या डिप्पर मार रहा है यार, आराम से भैया, तो सॉक्स के अंदर जो है वो प्लास्टिक की थैली लगा लेनी है और उसके ऊपर अगर आप सॉक्स पहनते हैं और फिर आप शूज़ पहन लेते हैं तो आपको पैरों को ठंड कम लगती है। ये तो हो गया पैरों के बारे में, मगर दोस्तों अगर आपके हाथ में अगर ठंड लग जाएगी तो उसके बाद आपको गाड़ी चलाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो इस सिचुएशन में आपको एक ध्यान रखना है कि अगर आपने ऐसी कुछ गलती की है और आप अभी ठंड में राइड कर रहे हो तो आपके पास जो भी कपड़ा होगा या जो भी कुछ कवर करने के लिए, हाथ को कवर करने के लिए जो भी चीज़ होगी, दुपट्टा वगैरह, जैसे अभी मैंने दीपा का दुपट्टा यहाँ पे ले लिया है, दुपट्टा आपको आपके हाथ के ऊपर लपेट लेना है, जैसे बैंडेज होता है, क्रेप बैंडेज, वैसे आपको लपेट लेना है और फिर आपको राइड करनी है। क्योंकि एक बार आपके हाथों में नमी आ गई, आपके हाथ जो है वो नम हो गए, तो उसके बाद में आपको राइड करना थोड़ा सा डिफिकल्ट जा सकता है। तो दोस्तों थोड़ा सा ठंड का असर ज़्यादा हो रहा है, थोड़ी सी शिवरिंग भी हो रही है यहाँ पे, तो जल्द से जल्द कोई तो जगह देखते हैं और थोड़ी देर के लिए हम लोग एक ब्रेक ले लेते हैं।
ओके दोस्तों, बहुत थक चुका हूँ, नींद भी बहुत आ रही थी, तो होटल पे रुक गया हूँ जस्ट jawhar क्रॉस करने के बाद, क्योंकि स्वामिनी को भी रेस्ट देना थोड़ा ज़रूरी था, तो रुक गया हूँ। और भी
और भी 80-85 किलोमीटर्स का राइड बाकी है, मगर नींद बहुत ज़्यादा आ रही है, तो थोड़ा फ्रेश हो जाते हैं और फिर आगे राइड के लिए निकलते हैं। जब ज़रूरत हो उस वक्त अगर आपको एक शॉट कॉफ़ी मिल जाए तो उससे बढ़िया और कोई बात नहीं होती। कॉफ़ी रेडी हो रही है और 10 मिनट में गर्मा गर्म कॉफ़ी मिल जाएगी। और बहुत दिनों के बाद दीपा मैडम भी आज कॉफ़ी लेने वाली है। हेलो दीपा मैडम, ठंडी लगी? <laughs> दीपा का टेडी बियर हो चुका है। बन देगा। ओके, दो कॉफ़ी बन रही है, दूध उबल गया। चलो होता है, बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी बातें तो होती ही रहती है। तो हमें भाई साहब का नाम भी पता चल गया, रूपा। चलो तो कॉफ़ी पी लेते हैं फटाफट आगे की जर्नी कवर अप करने के लिए। तो फिर से राइड शुरू करने वाले हैं। 20-25 मिनट का ब्रेक यहाँ पे हो चुका है। फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली ढाबे का नाम आप देख लो, शिवनेरी ढाबा। मतलब हम जहाँ भी जाएंगे महाराज हमारे साथ साथ रहेंगे, क्योंकि महाराज जो है वो हमारे दिल में है, हमारे खून में है, हमारे जज्बात में है, हमारे दिमाग में है, हमारे हर एक चीज़ में है।
पता नहीं दोस्तों, मगर आज की राइड ख़त्म ही नहीं हो रही है। शायद से आज सुबह जो ट्रैक करके आया था हर्षगढ़ का, उसके बाद में इमीडिएटली हम लोग ये nightride के लिए निकले हैं, तो शायद से बॉडी जो है वो थक गई है और उसी के वजह से I don't know, मगर आज रास्ता कट नहीं रहा है बस। और jungle का रास्ता है तो ज़्यादा पिकअप भी नहीं ले पा रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा सा डर होता है कि रात के समय घने जंगलों में आपको भी पता है कि वाइल्ड एनिमल्स घूमते रहते हैं, जो कि रास्ते पे भी कभी-कभी हमें दिख सकते हैं। तो अरे ये कुछ नहीं, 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 तो ऐसे कुछ दिखने के चांसेस होते हैं, मगर ये रास्ते पे मैंने कभी किसी से सुना नहीं है कि जंगली जानवर वगैरह। मगर बोर्ड मैंने बहुत जगह पे देखे हैं कि यहाँ पे रात के वक्त जंगली जानवर घूमते रहते हैं। तो दोस्तों कॉफ़ी तो पी ली है, मगर थकान अभी भी गई नहीं है, अभी भी थोड़ी सी नींद आंखों पे है और रास्ता भी थोड़ा सा ख़राब है, तो राइड करने में थोड़ी सी दिक्कत तो आ रही है, मगर ठीक है, अब यहाँ तक तो आ गए हैं, तो अभी 30-35 किलोमीटर्स के लिए ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। 30-35 नहीं है, ज़्यादा ही होगा मेरे ख्याल से 55 किलोमीटर्स के आसपास का रास्ता अभी भी बाकी है। तो चलिए दोस्तों, गाड़ी पे थोड़ा सा कंसंट्रेट करते हैं, राइड को थोड़ा सुपर राइड बनाने के पीछे ध्यान देते हैं।
ओके दोस्तों, रात के सुबह के 2 बज चुके हैं। बेसिकली रेगुलर राइड में मैं 2 और 3 के बीच का जो पीरियड होता है उसमें राइड अवॉइड करता हूँ। बेसिकली दोपहर का समय हो या रात का समय हो, ये 2 और 3 के बीच में जो है वो नींद आनी शुरू हो जाती है। मगर जस्ट आगे हमें 40-45 मिनट्स का रास्ता कवर करना है तो हम लोग राइड कंटिन्यू करेंगे। अभी जो हॉल्ट लिया है हम पहुँचे हैं त्र्यंबक में। जैसे कि आपको पता होगा 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक जो nashik स्थित है वो ज्योतिर्लिंग यहीं पे है, मेरे जस्ट बैक साइड पे। trambakeshwar से और तकरीबन 40 किलोमीटर्स का रन हमें कंप्लीट करना है। नींद आने का कोई चांस नहीं है because अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने jungle का रास्ता था तो एक सीआर देख लिया और सीआर देख के हमारी जो नींद थी वो पूरी उड़ चुकी है। इन शॉर्ट हमारी फट चुकी है, तो नींद आने का कोई चांस नहीं है। मगर फिर भी थोड़ी सी नींद आने के चांसेस थे, इसके लिए हम लोगों ने यहाँ पे ब्रेक ले लिया है। अनफॉर्चुनेटली कहीं पे भी ढाबा वगैरह नहीं है चाय कॉफ़ी या फ्रेश वगैरह होने के लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो ठंड भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि गूगल के हिसाब से अभी का टेम्परेचर जो है वो 16 डिग्री टेम्परेचर यहाँ पे हो चुका है। मगर विंटर वेयर हम लोगों ने पहने हैं तो इतना प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। और स्वामिनी भी प्रॉब्लम नहीं दे रही है क्योंकि ठंडी है तो पिकअप अच्छा ले रही है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। और 40-45 मिनट्स का रास्ता है और कितना टाइम लगता है देख लेते हैं। Nepali sorry Chinese.
Okay दोस्तों, तो आज की ये राइड यहाँ पे ख़त्म होती है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन ज़रूर दबाइए। बने रहिए मेरी यानी Rider Avinash के साथ। जय हिंद, जय भारत।